Hello friends, welcome to History Simplified for IAS. हमारा आज का टॉपिक जो है डिस्कशन के लिए that is Tabaqat-i-Nasiri. Tabaqat-i-Nasiri is a collection of 23 volumes of books. तो minhaj siraj ने इसको ऑथर किया है। टेक्स्ट है जिसमें 23 वॉल्यूम्स है। लैंग्वेज देखें तो पर्शियन लैंग्वेज है। पर्शियन लैंग्वेज में Tabaqat का मीनिंग है चैप्टर्स, और नसीरी इसलिए यूज किया गया बिकॉज सिराज को पैटर्नाइज किया था नसीरुद्दीन महमूद शाह ने, और इन्हीं के समय में इस टेक्स्ट का कंप्लीशन हुआ था इन द ईयर 1260। सो minhaj siraj अपनी बुक में Islamic world के हिस्टोरिकल इवेंट्स को हमें बताते हैं। 1260 एडी में जो कि क्योंकि कंप्लीशन हुआ है तो वहां तक का जो Islamic world की history है हमें उसके बारे में ये बताते हैं। तो स्टार्टिंग फ्रॉम द आदम, आदम से स्टार्ट करते हैं 1260 एडी तक आते आते ये जो भी मेजर इवेंट्स थी, हिस्टोरिकल इवेंट्स थी Islamic world में, उसके बारे में हमें इंफॉर्मेशन देते हैं। तो प्रॉफिट मोहम्मद के बारे में भी हमें इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। Then he also talks about the khalifas. Khalifas के बाद महमूद गजनव, गजनवी के बारे में, गजनविद्स जो थे जिन्होंने uh, काफी आक्रमण किए थे उनके बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं। देन घुरिद्स के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं इंक्लूडिंग मोहम्मद गौरी। सो 20 वॉल्यूम से लेके 23 वॉल्यूम जो है वो हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती है बिकॉज उसमें ये स्पेसिफिकली सुल्तानों के बारे में बताते हैं, mamluk dynasty के बारे में बताते हैं। तो कुतुबुद्दीन ऐबक जिन्होंने mamluk dynasty India के अंदर स्थापित की थी, कुतुबुद्दीन ऐबक से लेके नसीरुद्दीन महमूद शाह तक के रूल में जो भी मेजर इवेंट्स हुई हैं वो हमें Tabaqat-i-Nasiri के थ्रू सिराज हमें बताते हैं। सो, इसमें कुतुबुद्दीन ऐबक हो गए, देन इसके बाद Iltutmish हो गए, देन रजिया सुल्ताना हो गई, नसीरुद्दीन महमूद शाह हो गए। तो ये कुछ चार, तीन चार इंपॉर्टेंट रूलर्स थे जिनके बारे में हमें यहाँ से इंफॉर्मेशन मिलती है। अगर ट्वेंटियथ वॉल्यूम देखें, इसमें जो वॉल्यूम 20 है उसमें ये हमें ऐबक के बारे में बताते हैं, कुतुबुद्दीन ऐबक और उनके जो बेटे थे आराम शाह, इन दोनों के बारे में बताते हैं कि किस तरह से इनकी मुल्तान के कबाचा के साथ रिवेलरी रही और बंगाल के रूलर्स के साथ भी ये रिवेलरी में रहे। तो ये हमें वॉल्यूम 20 से इंफॉर्मेशन मिलती है। और इस ये जो बंगाल की जब हम बात करें तो बंगाल के साथ जिस तरह से रिवेलरी रही और जिस तरह से बंगाल को अपने अंडर में लिया गया बाद में, तो उसके बारे में मिन्हाज हमें इंफॉर्मेशन देते हैं। 2 साल तक मिन्हाज बंगाल में रहे और बंगाल की पॉलिटिक्स के बारे में अगर देख लें तो मिन्हाज हमें काफी ऑथेंटिक इंफॉर्मेशन देते हैं। इनके अलावा ज्यादा सोर्सेस नहीं है उस समय के कंटेम्प्रेरी history के, और ये भी कहा जा सकता है कि अगर कोई ऑथेंटिक सोर्स है तो वो सिर्फ मिन्हाज की ये टेक्स्ट है जहां से हमें इस कंटेम्प्रेरी टाइम का बंगाल के पॉलिटिक्स के बारे में जो इंफॉर्मेशन मिलती है वो, वो सबसे ज्यादा ऑथेंटिक सोर्स है, वो मिन्हाज की बुक है। मोहम्मद बख्तियार खिलजी से लेके गियाजुद्दीन आवाज इवाज खलजी, जो इंपॉर्टेंट मुस्लिम रूलर्स यहाँ पे रहे थे, जब मोहम्मद बख्तियार खिलजी ने जाके मुस्लिम वहाँ पे एक डायनेस्टी को स्थापित किया, वहाँ से लेके गियाजुद्दीन इवाज खलजी, जिसके बाद ये दिल्ली के अंडर में आ गया था बंगाल, उस उस समय तक की जो इंफॉर्मेशन है वो हमें minhaj siraj की बुक में मिलती है। देन बंगाल में मुस्लिम सोसाइटी के बारे में भी कुछ जानकारी ये देते हैं। अब वो हम कुछ ही बोलेंगे बिकॉज उसमें बहुत ज़्यादा अच्छी तरह से इन्होंने सोसाइटी के बारे में इंफॉर्मेशन नहीं दी है हमें, और इनका जो जो थोड़ा बहुत फोकस रहा है वो सिर्फ मुस्लिम सोसाइटी के ऊपर ही रहा है। ये हमें बताते कि किस तरह से रूलर्स ने वहां पे मदरसे बनवाए, वहां पे मॉस्क बनवाई, सिर्फ वहां तक की इंफॉर्मेशन हमें मिनहाज प्रोवाइड करते हैं इस बुक में। तो इसीलिए हम लोग इसको पॉलिटिकल ज्यादा बोलेंगे और सोसाइटी और रिलीजन के बारे में इसमें ज्यादा इंफॉर्मेशन नहीं मिलती, ना सिर्फ बंगाल के बारे में, जब हम पूरे इंडिया के बारे में भी बात करें तो मेजरली ये बुक जो है that is on political history. Then अगर हम ट्वेंटी फर्स्ट वॉल्यूम के बारे, बारे में बात कर ले तो ये हमें Iltutmish के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं और वहां से लेके नसीरुद्दीन महमूद तक का जो रूल है उसके बारे में हमें मिनहाज यहाँ पे इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। देन वॉल्यूम 22 ये हमें नोबिलिटी की इंपॉर्टेंस के बारे में इंफॉर्मेशन देते हैं। तो इक्तादारी सिस्टम जो चल रहा था उसके, उसकी, उसके कारण और जो काउंसिल ऑफ फोर्टी जो बनाया गया था इसके कारण नोबिलिटी काफी स्ट्रांग थी इन सुल्तानों के समय पे, तो उसके बारे में हमें इंफॉर्मेशन भी यहां से मिलती है। ये हमें गवर्नर्स के बारे में बताते हैं, मिलिट्री जनरल्स के बारे में और बाकी जो एमिनेंट नोबल्स और कोर्टियर्स थे उनके बारे में भी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं। उनके बायोग्राफिकल स्केचेस भी हमें ये प्रोवाइड करते हैं कि उनकी पर्सनैलिटी किस तरह की थी और वो किस, कितने इंपॉर्टेंट थे सुल्तानों के लिए और उनका कितना वर्चस्व था पॉलिटिक, पॉलिटिक्स में वहां की। ये, ये इंफॉर्मेशन हमें मिनहाज प्रोवाइड करते हैं। देन वॉल्यूम 23 की बात करें तो चंगेज खान और उसके बाद जो उनके सक्सेसर्स थे, that means he, he was talking about Mongols, तो मंगोल्स की जो पावर बढ़ी थी उसके बारे में ये इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं और मंगोल्स ने जो मुस्लिम्स का प्रोसिक्यूशन किया उसके बारे में भी ये हमें बताते हैं। और ये, ये भी बताते हैं कि किस तरह से जो मंगोल्स हैं वो इंडिया के वेस्टर्न और नॉर्थ वेस्टर्न बाउंड्रीज के ऊपर एक बहुत बड़ा चैलेंज पोज कर सकते हैं। तो मिनहाज की बुक की अगर बात करें तो काफी लैंग्वेज इसमें स्ट्रेट फॉरवर्ड है, एक्यूरेट है। इसके साथ साथ मिनहाज ने बाकी भी जो हिस्टोरिकल सोर्सेस है उनमें काफी हार्डवर्क किया है इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए और डॉक्यूमेंट्स को गैदर करने के लिए। देन उसके बाद इन्होंने ये सारी चीजें जो है हिस्टोरिकल सोर्सेस से लेके इन्होंने अपनी बुक, बुक के अंदर डॉक्यूमेंट किया है, जिसकी वजह से इनकी बुक की जो इनकी टेक्स्ट की ऑथेंटिसिटी है वो काफी बढ़ जाती है। देन जो हम पहले बात की बंगाल की, अगर बात कर ले पॉलिटिकल history के बारे में तो कंटेम्प्ररी पीरियड में सबसे इंपॉर्टेंट सोर्स ये बन जाता है और आ, माना जाता है कि मेजरली कह सकते हैं कि केवल यही एक ऑथेंटिक सोर्स है उस समय के बंगाल की history को बताने के लिए। लेकिन इसमें लिमिटेशन फिर यही आ जाती है कि ये मेजरली जो इसका फोकस है that is political history. तो बंगाल के बारे में बोले तो भी सिर्फ ये पॉलिटिकल history के ऊपर ज्यादा फोकस करता है, इंडिया के बारे में बोले बाकी जो पार्ट है इंडिया का उसके बारे में भी बोलते हैं तो भी ये पॉलिटिकल history के ऊपर ही ज्यादा फोकस करता है। तो सोशियो रिलीजियस जो एस्पेक्ट है history का उसको ये ज्यादा स्पेस नहीं देता है, ज्यादा फोकस नहीं करता उसके, उसके बारे में। तो इसीलिए कहेंगे कि सोशियो रिलीजियस history ना होने की वजह से ये एक तरह से एक अधूरा सोर्स है उस समय की history के बारे में। सो मेजरली इसका फोकस पॉलिटिकल history है, लेकिन फिर भी because it's very authentic source, काफी एक्यूरेट uh, इसमें uh, चीजें बताई गई हैं और क्रोनोलॉजी भी इसमें काफी हद तक सही है, तो इसीलिए हम इसको काफी ऑथेंटिक सोर्स बोल सकते हैं और इसीलिए ये काफी इंपॉर्टेंस भी रखता है। तो दूसरी चीज ये है कि ये रूलर्स के काफी क्लोज थे। नसीरुद्दीन महमूद के ने तो इनको पैट्रोनाइज किया था, उसके काजी थे। नसीरुद्दीन महमूद के अलावा रजिया के समय पे, Iltutmish के समय में भी ये क्लोज रहे। तो क्लोज रहने की वजह से क्या है, जो इनके पास इंफॉर्मेशन थी रूल के बारे में वो काफी ज्यादा थी, जिसको इन्होंने डॉक्यूमेंट भी किया है अपनी बुक्स में, तो इसीलिए इसकी ऑथेंटिसिटी काफी ज्यादा बढ़ जाती है। तो एक छोटा सा क्वेश्चन इसके ऊपर पूछा जा सकता है, मेजरली ये history optional के लिए ही इंपॉर्टेंट है, तो उस क्वेश्चन को आप इजीली इसमें अब हैंडल कर सकते हो। और बाकी जैसे जैसे हम अब सुल्तानों के बारे में आगे डिस्कस करेंगे तो वहां पे अगर इन्होंने कुछ कमेंट किया है किसी सुल्तान के ऊपर या कोई कुछ एक स्पेसिफिक कोई चीज बोली है, वो हम वहां पे भी डील करेंगे, तो वो आप आंसर में उसको भी ऐड कर सकते हो। So thank you very much and have a very nice day.